अधिर रिलेशन्शिब की शुरुआत यह बहुत हीArs canating और passionate होती है पर क्या यही passion excitement हमेशा के लिए ढूनना सही है कीयों से एक long-down relationship बनाई जा सकती है उस excitement के लिए क्या हमेशा new चीज थोणना सही हो सकता है इसी sense को लिएकर 2017 की newness यह movie आती है Modern day dating scenario और relationship को एक सही तरीके से explore करती है इसका end बहुत beautiful है तो अन तक जरूर देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से फ़ले मैं आप सबसे request करता हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो भीज लाइक और कमेंट जरूर करतीजे इसे चैनल को बहुत support मिलता है अब बिना किसी दरीके इस movie को explain करना स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारे main character Martin और Gabi ये दोनों हमें दिखाये जाते है इनकी lifestyle में ये rating app पर swipe कर रहे थे जो भी इने अच्छा लगता है इनके साथ वो intimate हो जाते है मार्टिन एक hospital में pharmacist है उसके एक colleague है इसका नाम है जोना जोना अपना higher education करने के लिए अब यहाँ से जाने वाली थी उससे हैती है आज मेरा last day है मेरे साथ party में चलो मार्टिन इस पर ज़रा सोचता है फिर उसे कुछ और काम थे तो उसने मना कर दिया यहाँ पर उसने जोना को भी notice किया पर फिर भी वो अपनी dating app पर swipe करने लगया parallel में हम Gabi को देखते है जो एक physiotherapist है यह दोनों आज भी swipe करकर अपने लिए date ढून लेते हैं date पर जाने से पहले मार्टिन अपने friends के साथ था उसमें से एक friend ने मार्टिन के एकस wife के बारे में बात करना start कर दिया कह रहा था कि मार्टिन का एक type है मार्टिन अपनी एकस wife को लेकर बहुत ही ज़्यादा sensitive है उसे इसके बारे में बात करना थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता तो अपने friends को छोड़ कर वो चला जाता है वो अपने date से मिला और बहुत सारी बाते उसने किये पैरलल में गैबी भी अपने date से मिलती है उसके साथ उसके घर पर चली गई ये दोनों intimate तो हुए पर गैबी satisfied नहीं थी वो ऐसे ही घर पर आ गए मार्टिन भी अपने date को घर लेकर जाता है पर उस ज़रा बीमार लग रही थी वो लटकी कहती है कि मैंने ज़रा ज़्यादा ही पेस ले लिये मार्टिन उसके लिए worried हो गया वो सिर्व उसका खैल रखता है और ये date ही ही खतम हो गया अब तक ज़्यादा रात नहीं हुई थी और मार्टिन और गैबी ये दोनों आज रात अकिले थे इन्होंने फिर से अपना dating app खोला और swipe करना start किया दोने एक दूसरे को interesting लगे तो उनका profile भी match हो गया मार्टिन गैबी को message करता है कहता है मैं खुछ भी serious नहीं चाहता without strings वो उसके साथ intimate होना चाहता है कैबी भी यही चाहती थी तो यो दोनों बार में मिले मार्टिन कहता है हम मेरे घर जा सकते है पर गैबी उसके साथ पहले drink करना चाहती थी मार्टिन इस dating app के वारे में उससे बात करता है कहता है कभी कभी लगता है कि मुझे exploit किया जा रहा है सिर्फ उसके looks को देखकर लड़के उसे swipe right करती है कोई भी उसे actual में नहीं जानता फिर भी ये need थी तो इसलिए उसे उसे एगरी करती है इसके बाद बातों बातों में हमें पता चलता है गैबी ने 2-3 degrees लेकर रखी है उसे हमेशा कुछ न कुछ new करना अच्छा लगता है इसलिए अपने options को explore करती रहती है मार्टिन अपने career को लेका जादा satisfied नहीं था उसे लगता है कि वो एक जगा पर stuck है रहा से निकलने के लिए वो कुछ करने भी नहीं वाला ऐसे बहुत सारी बाते इनोंने की फिर dance किया बार में कुछ games खेले इन दोनों को एक दूसरी की company बहुत अच्छी लगी ये दोनों जब बाहर आए तो गैबी उसे सच सच बता देती है क्यों किसी और के साथ date पर थी है मार्टिन कहता है इसे मुझे ज़्यादा कुछ फरक नहीं पड़ता गैबी को लगा था इनकी date यहीं खतम हो जाएगी और मार्टिन उसे dinner के लिए पूछता है ये दोनों और भी time एक साथ गुजारते है मार्टिन और गैबी इन दोनों को future में बच्चे चाहिए पसंद नहीं है पर मार्टिन कहता है तुम्हाई लिए में special बनाऊंगा तुम्हें अच्छे लगेंगे गैबी को कभी भी पसंद नहीं आते थे पर आज उसे अच्छा लगा वो मार्टिन से पूछती है इसमें special क्या है मार्टिन कहता है बहुती छोटी छोटी चीज़े होती है तो उन्हें perfect करना पड़ता है वेल अक्चुली यह movie का बहुत important scene है इसके बारे में आपको बाद में पता चलेगा आज इन दोनों का day off था तो decide करते है एक साथ बिताएंगे यह अलग-अलग जगा परके paintings देखी बहुत मज़े की है गैवी फिर अगली सुभाई अपने job पर जाती है यह दोनों frequently एक दुसरे से मिलने लग गए इनका एक साथ रहना यह बहुत important था तो मार्टिन गैवी से उसके घर में movie इन करने के लिए पूछ लेता है यह सब बहुत fast था पर गैवी को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ा इसके लिए वह हाँ कही देती है इसके बाद यह movies देखते थे अलग-अलग जगा पर जाते थे एक दूसरे के साथ बहुत थी beautiful सा time बिताते थे एक दिन मार्टिन गैवी को अपने best friend और उसकी wife से मिलवाता है इन दोनों की chemistry देखकर मार्टिन के best friend को भी अच्छा लगा एक दिन जब गैवी मार्टिन के साथ intimate होना चाहती थे तो मार्टिन इसके लिए excited नहीं था वो गहता है आज मैं ज़रा ठक गया हूँ इसके ही अगले दिन मार्टिन गैवी को अपने बैरन से मिलवाने के लिए लेकर जाता है गैवी और मार्टिन के फादर मिलकर cook कर रहे थे यहाँ फादर से गैवी को पता चला कि मार्टिन की मदर को dimension है उसे कोई भी चीज़े सही सी याद नहीं रहती गैवी के लिए surprise था मार्टिन को यह जीज़ उसे बतानी चाहिए थे घर में गैवी ने notice किया कि मार्टिन के बचपन में उसकी sister के साथ photos है मार्टिन ने अपनी sister के बारे में कभी भी उससे बात नहीं की थे यह सब जब lunch कर रहे थे तो मार्टिन की मदर, मार्टिन की एक्स वाइफ के बारे में बुच्छ थी है ये सब कुछ गैबी के लिए बहुत ही uncomfortable था वो मार्टिन से बुच्छ थी है तो कहता है घर जाकर हम बात करेंगे घर आने पर वो बहुत गुसा थी कहती है तुमने अपनी सिस्टर के बारे में अपनी मदर के बारे मुझे से बात क्यों ने किये मैं तुमारी गर्फरेंड हूँ तुम मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए मार्टिन कहता है ये सब मेरा पास्ट है तो मैं इससे बारे में जानना क्यों है गैवी उसे irritate कर रही थी, मार्टिन हार मान कर बता देता है, उसकी sister की एक car accident में date हुई थी, उसके बाद उसकी family पहले जैसे कभी भी नहीं रही, यह उसके लिए बहुत ही sensitive topic था पर फिर भी उसे बात करनी पड़ी, इस पर वो गैवी पर भी गुसा था, इसके बाद नेक सीन में मार्टिन अमने best friend के साथ था, उसका best friend उसे पुछता है, क्या तुम गैवी से प्यार करते हो, मार्टिन कहता है कि हाँ, उसने मार्टिन से कहा, तुमारी ex girlfriend को baby हुआ है, मार्टिन और इसकी ex girlfriend, इनका break up हुए, 10 साल हो चुके है, पर फिर भी उस पर believe नहीं कर पाता, गै इस था, उसकी doctor के साथ appointment वगरा हो गई, तो फिर से गैवी से मिला, उसे कहता है, आज रात मेरे यहाँ party है, अगर गैवी इस party में आई, तो एक celebrity से उसे वो मिलवाएगा, वो गैवी से यहता है, कि आज मैं ही आया, तो मुझे लगता है, इमें सिर्फ तुमारे लिए आया ह वो उसे मना नहीं कर पाया, वो इस बारे में गैवी को message करता है, गैवी ने भी decide किया, कि वो उस party में जाएगी, यह दोनों party में गए, और किसे और के साथ intimate हो गए, गैवी ने मार्टिन पर cheat किया, तो उसे बहुत बुरा लग रहा था, वो उसके पास है, रोकर उसे सब कु अपनी relationship पर काम करेंगे, जो एक दूसरे के साथ महसुस करते हैं, यह कवे भी किसी के साथ भी नहीं किया, therapist नहीं से separate session किया, वो मार्टिन से बोचता है, तुमने cheat क्यों किया था, वो गहता है, मुझे life में कुछ exciting चाहिए था, यही आंसर Gabby का भी था, therapist इन दोनों से बात क इन दोनों ने फिर बात की, वे first time में किसके साथ intimate हुए थे, मार्टिन को एक बात खाये जा रहे थे, गहता है, जब में छोटा था, तो अपनी sister को shower में देखता था, उसे लगता है कि Gabby को अगर यह बात पता चली, तो उसे monster समझेगी, Gabby कहती है, यह तो बहुत ही normal है, छो कुछ अलगी passion था, यह दोनों फिर मिलकर decide करते, एक दूसरे से कभी भी जूट नहीं कहेंगे, अगर उनने कोई और अच्छा लगता है, तो उसके साथ वो intimate हो सकते है, और by the end of the day, यह एक की relationship में हैना चाते है, इसी तरीके की open relationship, अब यह try करने वाले है, एक दिन यह दोनो एक party में गए, मार्टिन को एक लड़की अच्छी लगी थी, तो गैबी कहती है, तुम जाओ और उसके साथ बात करो, मैं तुम दोनों को देखती रहूंगी, इसी party में गैबी लैरी से मिलती है, लैरी एक middle age का millionaire है, गैबी को उसे बात करकर hangout करकर अच्छा लगा, पार्ट उसवर नज़र अगना चाता था, ये भी वो try करते हैं, ये सब चीजे करने की वज़े से एक दुसरे से और भी attracted हो गए थे, एक दिन ये दोनों एक लड़की को भी घर पर लेकर आए, उसके साथ intimate हो गए, इनकी जिस तरह की relationship है, इसे relationship को लेकर एक author ने book लिखा था, वो इ इसी तरीके से वो continue नहीं कर सकते, इस बात को इन दोनों ने seriously नहीं लिया, Larry ने Gabby को अपनी board पर invite किया था, तो वहाँ वो चली जाती है, Larry Gabby से बोचता है, तुम्हारा boyfriend है, पर फिर भे तुम यहाँ हो, Gabby अपनी relationship के वार में उसे explain करते है, Larry कहता है कि ये चीज़ work नहीं क हरेगी, हर एक relationship एक transaction होती है, finally इस world में आदमी अकेलाई होता है, सिर्फ थोड़े time के लिए company ढूनता रहता है, इसी वज़े सो Gabby के साथ time spent करना चाहता था, इसके parallel में Martin अपने friend की साथ था, उसका friend उसे बुचता है, या इन सब जीजों से तुम्हें कोई problem नहीं, Martin कहता है Gabby किसी और से satisfied नहीं होती, finally वो मेरे पास ही आ जाती है, इसी वज़े से उसे कोई भी problem नहीं है, Martin आजकल ज़रा tension में था, एक दिन वो बार में गया, तो उसके Gabby की friend की friend, जिसका नाम में Blake, ये उसे वहाँ मिली, ये उसके साथ बेट कर drink करने लग जाती है, वो उससे कहती ह तुम कोई ना कोई चीज को लेकर tension में हो, मुझे बता डालो, Martin को नहीं बताना था, पर फिर भी उसके force की वज़े से वो बता देता है, वो गहता है कि मुझे अभी भी पता चला, मेरी girlfriend को baby हुआ है, वो जब relationship में थे, तब भी उसकी girlfriend pregnant थी, उसका miscarriage हो गया, उस वक्त उस सही से बात नहीं कर पाया, उसी वज़े से relationship तूट गई, उसे लगता था, कि वो हमेशा उसके लिए है, पर उसकी girlfriend life में सही तरीके से move on कर चुकी है, तो upset था, बलेक realize करती है, कि मार्टीन को यह सब बाते गैबी को बतानी चाहिए, वो uncomfortable होकर यहां से चली गई, मार्टीन सब बातों से बहुत disturb हो गया था, वो रात में गैबी के पास आया, उसे बात करना चाहता था, पर गैबी बहुत थक चुकी थी, वो रात में अपने ex-girlfriend की सब photos, उसकी videos देखता रहता है, इसके बात गैबी फिर से Larry के साथ date पर कही, आज राते दोनों intimate हो गए थे, अगली उसे जो जो कहा था, इस सब कुछ गैबी को पता चल गया, वो इस बात से बहुत गुसा हो गए, वो मार्टिन का laptop चेक करती है, यह उसे पता चला कि मार्टिन अपनी ex-girlfriend को email लिख रहा था, मार्टिन की घर आने पर इस बात से इन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो वो इसे कहती है, तुम ऐसा कर कैसे सकते हो, मार्टिन कहता है, तुम में लारी को डेट कर रही हो, लारी ने गैबी को एक निकलेज दिया था, इसके बारे मार्टिन को पता नहीं था, अब उसे पता है, तो कहता है, तुमने इसके बारे मुझे नहीं पता आया, यह भी चाह इस तरीके से नहीं होती, जब भी तुम्हें लगता है तो ब्रेक अप कर लेते हो, किसी और को डेट करने लग जाते हो, जब आप किसी से प्यार करते हो, तो रिलेशनशिप को लेकर वर्क करना पड़ता है, आप में फाइल्स होगी, पर फिर भी आपको उस परसन की साथ ही र जो कभी भी एक दूसरी को छोड़ करने जाते है, कुछ भी हो जाए, हमेशा एक दूसरी का साथ देते है, मार्टिन के फ्रेंड ने उसे कहा, ये सब चीज़े बहुत ही सिंपल है, इससे कॉम्पलिकेट मत करो, जब गैबी लेरी के साथ थे, तो कहता है, मुझे मेरे बिज चोटी चोटी चीज़े होती है, इनका अगर आप ध्यान रखे, तो चीज़े ब्यूटिफूल हो जाती है, रिलेशन्शिप में इनी चोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए, वो मार्टिन से फिर से बात करना चाहती थी, आज राद लेरी के हाँ पार्टी थी, इसी पार् था कि ब्लेक और मार्टीने दुनों intimate हुए थे, इस बात की वज़े से वो बहुत ये upset है और ब्लेक को इस पार्टी में नहीं देखना चाहती थी, वो बहुत upset हो के इस बारे में उसने लेरी से बात की, लेरी कहता है कि वो मेरी guest है, वो से इस तरह से नहीं निकाल सकता, गै कहती है कि मुझे बेवी होना ये मेरी लाइफ का बहुत ही ब्रूटिफुल पार्ट है वो मार्टिन से सौरी कहती है उसने कहा हमारे रिलेशन्शिप में मैंने सब चीजों को लेकर तुम्हें ब्लेम किया था मिस्कैरेज के बाद हम दोनों हर्ट थे इस तरीके से हमें नहीं करना चाहिए था मार्टिन पोचता है क्या तुम खुश हो वो कहती कि हाँ पर इस तरीके से खुश होना ये उतना एक्साइटिंग भी नहीं है कभी-कभी उससे बोर भी होता है पर फिर भी उससे यहीं लाइफ चाहिए जिस तरीके से मार्टिन की लाइफ है थोड़ी सी ए सोचता एक स्टेबल रिलेशन्शिप में नहीं जाता इन सब चीजों से उसकी एक्स गर्डफरेंट तंग आ गई थी और अब वो एक स्टेबल रिलेशन्शिप में है वो कभी-कभी बहुत लग सकती है पर फिर भी अल्टिमेटली यही हमें खुशी देती है मार्टिन अकेला पड़ चुका था उसे बहुत बुरा लगता है अगली दिन लैरी और गैबी फिर से बात करते है लैरी कहता है क्या तुम मेरे साथ आ रही हो गैबी कहती है कल राज हुआ क्या उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे लैरी कहता है कि तुम सिर्फ ज़रा उसके साथ है क्योंकि उसे लगता है कि यह रिलेशनशिप सिर्फ एक ट्रांजेक्शन है गैबी उसके साथ रहेगी इसके बदले में वो पुरा वर्ल उसे घुमाएगा यह सब बात गैबी को सही नहीं लेगी गैबी उसे गहती है तुम जो बात करे हो इस सिर्फ तुमारे ले सही है वो इस तरीके से इस रिलेशनशिप में नहीं रह सकती है लैरी की लाइफ फिगर राउट है उससे कोई भी चीज़ के बारे में वरी नहीं करनी है यह भी ने रियलाइज किया कि उसने अपनी लाइफ अब तक स्टार्ट भी नहीं की है उसने रियलाइज किया है क वो मार्टिन से बहुत प्यार करती है, उसके साथ अपनी पूरी लाइफ स्पेंट करना चाहती है। मार्टिन के पास आकर उसने खा, मुझे कुछ सीर्यश चाहिए, जिसे मैं अपना मान सकूँ। मुझे लगा था कि मुझे नहीं चाहिए, पर मैं एक करना जाती हूँ, मुझे लगता है, मैं अगर इस relationship में efforts डालूंगी, तो सब कुछ सही हो जाएगा, जब मैं तुमारे साथ थी, तो हमारे relationship इसी magic की तरह थी, मार्टिन भी बहुत हर्ट था, पर वो गैबी से ही प्यार कर करता है, वो कहता है, पहले हम जो भी कर रहे थे, यह कुछ भी नहीं चलेगा, गैबी भी इसके लिए मान जाती है, गैबी को पता है, उससे भी पहली तरह कुछ भी नहीं चाहिए, मार्टिन कहता है, हम दोनों इक दूसरे से बोर्ड हो जाएंगे, गैबी कहती है, फिर भी हम एक साथ रहेंगे हम अपने आपको याद दिलाते रहेंगे क्यों हमें एक साथ रहना है हम एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं इन दोनोंने प्रॉमिस किया एक दूसरे को अनाय करेंगे फाइट करेंगे फिर भी हमेशा एक साथ ही रहेंगे क्योंकि पैर के लिए हमें जगर ना पड़ता है पर ultimately एक दुसरे का साथ ही सबसे important है इसे एक powerful message के साथ एक movie end हो जाती है इस movie की relationship, इसकी settings यह शायद गलत लग सकती है पर behind the story, अगर हमने इस बारे में सोचा तो एक बहुत powerful message एक movie देख कर गई अगर आपको वीडियो चलागा, तो प्लीज इसे like कर दीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे